Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। कपिल शर्मा से लड़ाई के सात साल बाद सुनील ग्रोवर ने तोड़ी चुप्पी, बोले फ्लाइट में बैठे तो पता चला कि सुनील ग्रोवर और कपिल शर्मा सात साल पहले फ्लाइट में भिड़ गए थे, जिसके बाद सुनील ग्रोवर ने द कपिल शर्मा शो छोड़ दिया था। कॉमेडियन के फैंस इससे काफ़ी निराश हुए और शो में उनकी वापसी की उम्मीद करते रहे। दोनों अब the great Indian Kapil show में काम कर रहे हैं। दोनों कॉमेडियन ने अपनी लड़ाई और कॉमेडी शो पर खुलकर बातें भी की हैं। सुनील ग्रोवर ने कपिल शर्मा के साथ लड़ाई पर बात की और मजाक में बोले कि वह एक पब्लिसिटी स्टंट था जो उन्होंने नेटफ्लिक्स के लिए तब किया था जब अब वह भारत में स्थापित नहीं हुआ था। The great Indian Kapil show के लिए दोनों सितारे पुरानी रंजिश भुलाकर एक साथ आए हैं। शो के प्रीमियर से पहले सुनील ग्रोवर और कपिल शर्मा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पर पहुंचे और अपनी विवादित लड़ाई के बारे में बताया। सुनील ग्रोवर ने कपिल के साथ अपनी लड़ाई का मजाक उड़ाया और कहा कि इसकी सालों पहले योजना बना ली गई थी। वे बोले, हम जब फ्लाइट में बैठे तो पता चला कि नेटफ्लिक्स इंडिया आ रहा है तो कुछ पब्लिसिटी स्टंट होगा। छियालीस साल के सुनील ने यहां तक कहा कि नेटफ्लिक्स इंडिया ने उन्हें बुलाकर पूछा कि क्या किया जा सकता है और तब उन्हें यह आइडिया आया। बयालीस साल के कपिल ने आगे कहा कि सुनील कई प्रोजेक्ट्स में व्यस्त थे, वह कई सीरीज और प्रोजेक्ट्स भी कर रहे थे, इसलिए हम एक एक साथ नहीं आ पाए। सुनील ने कहा उन्हें अपना कमबैक घर वापसी जैसा लगता है क्योंकि उन्हें कपिल और उनकी टीम के साथ काम करना बहुत अच्छा लगता है। शो के टीजर ने खुलासा हो गया है कि सुनील ग्रोवर गुत्थी के अवतार में वापसी कर रहे हैं। वह पहले एपिसोड में रणबीर कपूर और नीतू कपूर को टीज करते हुए नजर आएंगे। Sunil Grover the Kapil Sharma show में गुत्थी और डॉक्टर मशहूर गुलाटी का काल्पनिक किरदार निभाकर मशहूर हो गए थे, लेकिन कॉमेडियन ने कपिल शर्मा से लड़ाई के बाद शो छोड़कर सबको हैरान कर दिया था। कपिल और सुनील 2017 में ऑस्ट्रेलिया से प्रोग्राम करके जब मुंबई लौट रहे थे तब फ्लाइट में उनके बीच लड़ाई हो गई थी। इस घटना के बाद सुनील ने कपिल का साथ छोड़ दिया था। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.